जाट विवाह समिति के अध्यक्ष और जिन्होंने सामाजिक कार्यों के लिए खुद ने अपनी सरकारी नौकरी से वीआरएस लेकर के समाज सेवा के अंदर आप लोगों के बीच में आए हैं। और बहुत से लोग इस जाट पार्लियामेंट के मंच पर वही व्यक्ति अपनी बात रखते हैं जिन्होंने समाज के लिए कुछ किया है। और ऐसी ही एक प्रतिभा यहीं के आप लोगों के बीच रहने वाले उकाराम जी चोटिया साहब से निवेदन करूंगा कि वो आए और अपनी दो मिनट में अपनी बात रखें। श्रीमान उकाराम जी चोटिया, अध्यक्ष जाट विवाह समिति डिसा गुजरात।
भारत माता की, वीर तेजाजी महाराज की। आज अंतर्राष्ट्रीय जाट संसद कार्यक्रम में पधारे हुए जाट समाज और आंजना चौधरी समाज का दिल से स्वागत करता हूं, अभिवादन करता हूं और अभिनंदन भी देता हूं। आज भाषण का मौका नहीं है, आज केवल अपनी दिल की बात रखने का मौका है, अपनी कौम के लिए, अपनी समाज के लिए। एक बात अवश्य मैं निवेदन करना चाहूँगा समाज के हर एक लोगों को नतमस्तक और दो हाथ जोड़ करके आप कभी अपनी आंख बंद करके अपने दिल से पूछिए। हम अवश्य फरियाद करते हैं समाज से कि समाज ने हमारे लिए क्या किया, समाज के आगेवान लोगों ने हमारे लिए क्या किया, नेताओं ने हमारे लिए क्या किया। अगर एक बार हम सोच लें कि समाज ने मेरे लिए क्या किया, इससे अच्छा है कि मैंने अपने समाज के लिए क्या किया। अगर प्रत्येक व्यक्ति अपने दिल से एक प्रतिज्ञा ले ले कि जैसी मेरी यथाशक्ति मैं अपनी समाज के लिए, अपनी कौम के लिए कुछ करना चाहूंगा। समाज बंधुओं, समाज में पैसे बहुत है, लोगों के पास जिगर भी बहुत है, लेकिन अगर कमी है तो एक ही कमी है और वो है समय की। समाज के लिए समय देना, समाज के लिए बलिदान देना, वो सबसे बड़ी बात है। और आज इन दोनों भाइयों को मैं एक अभिनंदन देना चाहता हूं कि आपने अपने समाज के लिए जो कुछ किया है, आज इतने सालों से जो ये अधिवेशन चला रहे हैं और अपने समाज के लिए अपने आप को समर्पित कर दिया, तो आज से हम भी एक प्रतिज्ञा लेते हैं वीर तेजाजी महाराज की जय गुज के साथ। जय वीर तेजाजी महाराज की। आज से मैं कभी फरियाद नहीं करूंगा कि समाज ने मेरे लिए क्या किया, समाज के नेतृत्व ने मेरे लिए क्या किया, लेकिन आज से मैं ये प्रतिज्ञा ले रहा हूं कि मैंने समाज के लिए क्या किया। आने वाली पीढ़ी को अगर मैं कुछ देना चाहूं तो कुछ ऐसा भविष्य देना चाहूं कि वो आने वाली पीढ़ी भी आज के समाज को याद करें। बहुत बहुत धन्यवाद। आज जो यहाँ पर जो मौका दिया, बुलाया, उसके लिए मैं तहे दिल से सबका आभारी हूँ। और समाज के लिए, कौम के लिए अगर मेरी कहीं पर जरूरत पड़े तो डिसा जाट समाज की ओर से मैं आज से वचनबद्ध हूँ कि अगर किसी भी समय फोन आया, अगर हमारे लायक कोई कामकाज आया तो हम आने को तैयार हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।